नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी एक इमोशनल स्टोरी है। मेरा नाम अजीत है, मैं मैकेनिकल इंजीनियर हूँ, पर स्वभाव से ही बहुत ही रिजर्व हूँ। इस कारण मेरी लड़कियों से ना तो ज़्यादा दोस्ती रही, ना ही कोई मेरी गर्लफ्रेंड बनी। अब मेरी जॉब लग गई थी तो घर वाले शादी की बात करने लगे। घर में कई तस्वीरें, बायोडाटा आने लगे। मुझे उसमें से अंजलि देखते ही पसंद आ गई। बायोडाटा से ही पता चल रहा था कि बहुत ही अच्छी पढ़ी लिखी लड़की है। मैंने अपने घर वालों से कहा, मुझे ये लड़की पसंद है। हम लोग अंजलि के घर उसे, उसके परिवार को देखने और मिलने चले गए। जब अंजलि चाय लेकर आई तो वो मुझे तस्वीर से भी ज़्यादा सुंदर लग रही थी। खुले बाल और हल्के नीले रंग की साड़ी में बहुत ही ज़्यादा सुंदर और प्यारी लग रही थी। फिर घर वालों ने हमें एक कमरे में बातें करने के लिए भेज दिया। कमरे में वो चुपचाप थी, उसके चेहरे पे कोई खुशी नहीं थी, पर मेरा दिल धड़क रहा था। मुझे लगा मैं उसे पसंद नहीं हूँ। फिर मैंने बातें शुरू करते हुए कहा कि आप क्या करती हैं? उसने मेरी तरफ घूर के देखा और कहा कि बायोडाटा में देखा नहीं तो मुझसे मंगाया ही क्यों था? उसकी बात सुन के मुझे लगा शायद वो मुझमें इंटरेस्ट नहीं दिखा रही है। फिर मैंने उससे डायरेक्टली ही पूछ लिया कि आपको मैं पसंद नहीं हूँ क्या? वो बोली, मेरी पसंद की बात नहीं है, आप मुझे खुद ही नापसंद कर देंगे, मुझे पता है। उसने कहा, अभी मैं आपको कुछ ऐसा दिखाऊंगी जिसको देखने के बाद शायद आप शादी के लिए मना ही कर दें। आपसे पहले दो और लड़कों ने मुझे देखा था, उन्हें भी मैंने ये बात दिखाई थी और उन्होंने भी देखते ही मुझे मना कर दिया। यह कहकर उसने अपने खुले बाल जो पीछे थे उन्हें आगे की तरफ किया। इतने में ही कमरे से बाहर की तरफ से आवाज़ आ जाती है और उसकी माँ कमरे में आ जाती है। शायद उन्हें भी पता था कि वो हर लड़की हर लड़के के साथ यही बातें करती है और उन्हें कुछ बता देती है। उसकी मम्मी ने कहा, चलिए बाहर सब इंतज़ार कर रहे हैं। लड़की ने अपनी माँ की तरफ देखा। मैं बाहर आ गया और बाहर मेरी माँ और पिता, जिन्हें भी मेरी शादी की जल्दी रखी थी, वो भी बस मुझसे हाँ ही सुनना चाहते थे। मेरे आते ही मेरी माँ मुझे बाहर ले गई और पूछे, क्या तुझे लड़की पसंद है ना? मैं मना ही नहीं कर पाया, लेकिन एक बात अब मुझे खटक रही थी, आखिर क्या बताने वाली थी वो। उसकी मम्मी जिस तरह से जल्दी से कमरे में आई और मुझे बाहर ले गई, लगा मुझ जैसे कि हमारी बातें वो सुन रही थी। मैंने शादी के लिए तो हाँ कर दी, लेकिन मेरे घर वाले हाँ को जवाब दे चुके थे। लेकिन अब मैं बहुत ज़्यादा दुविधा में था कि करूँ क्या तो क्या करूँ। मैंने उससे बात करना चाहा, मैंने लेकिन उसका नंबर नहीं मांगा था। मैंने अपनी मम्मी को कहा कि आप बात करिए और उसका नंबर ले लीजिए। मम्मी ने अंजलि की मम्मी से फ़ोन पर बात करी और अंजलि का नंबर मांगा, लेकिन उन्होंने ये कह के मना कर दिया कि अंजलि का फ़ोन तो अभी ख़राब है। मम्मी ये कह भी रही थी कि लोग शादी के लिए जल्दी कर रहे हैं।
इन सब बातों से मेरा मन बहुत ही अजीब अजीब सवालों से जूझने लगा। एक शाम को जब मैं ऑफिस में था तभी मुझे एक अनजान नंबर से कॉल आता है। फ़ोन रिसीव किया तो वहाँ अंजलि थी। वो बोली, मम्मी ने मेरा फ़ोन ले लिया है, मैं कुछ बहाना करके अपनी फ्रेंड के रूम पे आई हूँ और उसी के नंबर से फ़ोन कर रही हूँ। क्या तुम मुझे अभी मिल सकते हो? वैसे भी मुझे उससे मिलना ही था। मैं अंजलि के बताए हुए एड्रेस पे जल्दी से घर पहुँचता हूँ। वहाँ उसकी फ्रेंड का रूम था। मैंने जाते ही पूछा, उस दिन की बात अधूरी रह गई थी और तुम्हारी मम्मी तुम पर नज़र क्यों रख रही हैं? अंजलि बोली, मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहती हूँ, उसके बाद तुम्हारे सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। अंजलि आज भी बाल खोल कर आई थी। वह पीछे मुड़ी और अपने खुले बालों को पीठ की तरफ से आगे की तरफ किया। तब मुझे पता चला कि वो क्या दिखाना चाहती थी। उसकी गर्दन पे एक टैटू था जिस पर सुयश नाम छपा हुआ था। अंजलि बोली, मैं एक लड़के से प्यार करती थी और हम दोनों शादी भी करना चाहते थे। मैंने उसी के नाम का यह टैटू लगवाया था। ये बात मैंने अपने घर वालों को भी बताई और वो लोग तैयार भी हो गए थे, लेकिन सुयश ने मेरे साथ चीटिंग की। वो मेरे अलावा किसी और को भी डेट कर रहा था और वो लड़की बहुत पैसे वाली थी, इसलिए उसने मुझे छोड़ दिया। तब से मुझे लड़कों से, शादी से सबसे नफरत हो गई। उस लड़के को मैंने बहुत ही प्यार किया, लेकिन उसने मुझे धोखा दिया। तुमसे पहले दो और लड़कों को भी मैंने ये टैटू दिखाया। उन्होंने जब सच जाना तो शादी के लिए मना कर दिया। मम्मी इसलिए मुझ पर नज़र रख रही है कि मैं तुम्हें भी सच ना बता दूँ। मैं उन लड़कियों की तरह नहीं हूँ, मैं ज़िंदगी की शुरुआत सच के साथ करना चाहती हूँ। इसे सुन के मैं सोच में पड़ गया कि जिसको प्यार मिलता है उसे प्यार की कदर नहीं होती। आखिर इतना प्यार करने वाली लड़की को कोई कैसे धोखा दे सकता है। मैंने कहा दिया कि मुझे तुम्हारे पास से कोई भी मतलब नहीं है, लेकिन मेरी भी एक शर्त है। मैं चाहता हूँ तुम मुझसे भी उतना ही प्यार करो जितना उस लड़के को करती थी। अंजलि को इस बात की उम्मीद नहीं थी। उसे लगा था कि शायद मैं भी शादी के लिए उसे रिजेक्शन ही दूंगा, लेकिन मेरी बात सुन के इतने दिनों से दबाए हुए उसके आंखों के आंसू बहने लगे। मेरी शादी अंजलि से खुशी खुशी हो गई और मैं अपने आप को बहुत ही खुशकिस्मत मानता हूँ, क्योंकि अंजलि जैसी सच्ची और प्यार करने वाली लाइफ पार्टनर हर किसी के नसीब में नहीं होती। अंजलि मुझसे बहुत प्यार करती है और हम दोनों अपनी शादी में बहुत खुश हैं। आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।